सादत हसन मंटो दी कहाणी है सौ केंडल वो चौक्ट कैसर पाक दे बार जिते कुछ तांगे खड़े रन्दे हन बिजली दे खंबे दे नाल खामोश खड़ा सी ते दिली दिल सोच रहा सी विरानी विरानी है इही पार्क जो सिर्फ दो साल पहला इन्नी रोणक नाल पर पूर जगा सी हुनु जड़ी पुजड़ी दिखाई दे दे सी जिते पहला औरत ते मर्द सुन्दरा कर्शक फैशन देले बासांचे चल दे फिर दे सान उथे हुन बे हद मेले को चले कपड़ें विच लोके दर उदर बे मतलब फिर रह सान बजार्च काफी पेड सी परोस चो र कोट या खानल देख रही है सान जिमें बेवा औरत तो हैरान सी के रंग कि थे गया उस सिंदूर कि थे उड़ गया उस सुर कि थे गाइब होगए जो ने कदे थे देखे थे सुने सान ज्यादा समय दी गाल नहीं हो कल दी ता दो वरे था कोई समानी हुन दा इत्थे आया सी कलकते तो जदो उनों इत्थों दी एक फर्म ने चंगी तन खाते बुलाया सी तो उने कैसर पार्क वेचे किनी कोशिश किती सी कि उनों किराये ते एक कमराई मिल जाए पर उना काम रिया हजार फर्माईशां दे बावजूद पर होनों ने देख्या कि कुंजडे जुलाही मुचियां ने तबीयत चंदे फ्लैट्टां ते कमरें उत्ते अपना कबजा जमा रख्या सी जिते किसे शानदार फिल्म कंपनी दा दफ्तर उन्दा सी उते चुले सुल्ग रहे सां जिते शेर दियां बढ़ियां बढ़ियां रंगीन हस्तियां जमा हों दियां सां उते तो भी मेले कुछ अले कपड़े तो रहे सां दो वरे विच्चे इन्ना बढ़ा इंकलाब वो हैरान सी लेकिन इस इंकलाब दी पिठ पूमी उन्हों पता सी अखबारा दे जरीये थे उन्हां दोस्तां तो जो शेर च मजूद सां उन्हों पता लग चुका सी कि एते की हो जा तोफान आया सी पर उस सोचदा कि एक कोई अजीबो गरीब तोफान सी जो इमारतां दा रंग रूप भी चूसके ले गया इनसाना ने इनसान कतल किते औरतां दी बेस्ती किती लेकिन इमारतां दी खुशक लकड़ा दे इटा नलवी होई सलूप किता उन्हें सुनेया सी के उस तोफान चौरतां नू नंगा किता गया सी उन्हा दी अच्छातियां कटियां गया इते उदे आसपास जो कुझ सी सब नंगा ते जोबन रहत सी उबिजली दे खंबे ते नाल लगा अपने एक दोस्त दा इंतजार कर रहा सी जिदी मदद नाल उपने रहायश्ता बंदोबस्त करना चौनदा सी उस दोस्त ने उन्हों किया सी के तू कैसर पार्क दे कोल जिते तंगे खड़े रहा कर दे हन मेरी उडीक करें दोवरे होय और नौकरी दे सिल्सले चाया सी तै थे तंगेयां दा अड़ा बहुत मशूर जगा सी सब तो लबोने सब तो बांके तांगे एथे खड़े रहन दे सा क्योंके एथो आईशी दा हर समान मोहिया हो जान दा चंगे तो चंगा रेस्टरेंट होटल नस्दीक सी बेतरीन चा बेतरीन खाना थे होर चीजां भी शेयर चे जिन्ने वड़े दलाल सानों एथोई मिल दे सी जेस लईके कैसर पार्क चे वड़ियां वड़ियां कंपनियां दे कारण रुपया जाशरा पाणी दी तरा वेंदे सान उन्हों याद आया दो साल पहला उन्हे अपने दोस्ते नाल बढ़ियां इश्चांकितियां सी चंगी तो चंगी लड़की हर रातों दी बगल छुन्दे सी सकाच जंग दे कारण दुरलब सी पर एक कमेंट वेच दर्जना बोतला मोहया हो जान्दियां सी तांगे हुन भी खड़े सान पर हुनों न उत्ते ओ कलगियां ते फुन्द ने उपितल दे पालिश कीते साजो समान दी चमक नही सी इवी शायद दूसरी अंची जान दे नाल उड़ गई सी उन्हें कड़ी चु बक्त देख्या पांजवात चुपके सी फर्वरी दे दिन सान शाम दे पर छामे चाने शुरू हुगे उन्हें मनी मन अपने दोस्तनू लानत तलामत कीती ते सज्जे हाथ दे विरान होटल च मोरी दे पाणी नाल बनाई हुए च्चा पीन दे लई जा पर जदोने मुड़के देख्या ता इक अजनभी सी आम शकल सूरत दा लठे दी नमी सल्वार्च जेस्टों होर ज्यादा शिकना दी गुंजायश नहीं सी नीली पापलीन दी कमीज जो लॉंड्री च जान दी लई बेताब सी उन्हें पुछे क्यों भई तुमें नुबला उन्हें होली जे जवाब देता जी आँ उन्हें ख्याल कीता महाजर मतलब शर्नार थी ये पीक मंगनी चौन दा की मंगना है उन्हें उसे लई जे जवाब देता जी कुछ नहीं फिर करीब आके कहन दा कुछ चाहिदा तो अनू की कोई लड़की शड़की एक है क्यों उपर थले उदे दिमाग जो बड़े साहस पूरन ख्यालात आए इना इंग ख्यालात तांदे पर बाच उन्हें पुछया किते आए उदा टंग दलाल दे ले आशा जनक नहीं सी कुछ कदम उठांदे उने क्या जी नहीं तो अनू जरूरत नहीं उन्हें उन्हें रोकिया तू के में जाने है इनसानों हर वक्त इस चीज़ दी जरूरत हुन दी है जो तू महिया कर सकता है उस हुड़ी उत्ते भी जल्दी चिता विच भी वो फिलास्फर बननी वड़ा सी के रुग गया देखो जे कि ते नेड़ी है ता मैं चलनू ते आ रहा ते मैं ते एक दोस् दलाल नजदीख आगया नेड़ी बिल्कुल कोल कि ते उस सम्णेवली बिल्डिंग और धेख्या उस वेच उस बिल्डिंग जी हान उस लर्जगया अच्छा फर समब्र के उने पुछिए मैं भी चलन चलनू लेकिन मैं अग्गे चलन ते दलाल ने सम्णेवली सी फोरन तय हो गया दलाल ते ओ दो में उस बड़ी बिल्डिंग चे सान जिदी पुशानी उत्ते एक बोड लट करेया सी उधी हालत सब तो खसता सी जगा जगा उखुडियां हुई या इट्टां कटे हुए पाणी दे नालते कूडे करकर दे टेर सान उन शाम गहरा गई सी डेवडी चो लंग के अग्यवदे ता हनेरा शुरू हो गया चोडा चकला वेडा तै करके ओ एक पास से मुड़िया जित्थे इमारत बंदे बंदे रुक गई सी नंगिया इट्टां सन चूनना ते सेमेंट मिले हुए सक्त तेर बने सन ते जगा जगा बजरी खिंडी पु गया उन्हें मूँ उत्ते करके पाड़ियां दे अंत दी तरफ देखिया तो उन्हों तेज रोशनी नजर आई दो मिंट गुजर गया ता दबे पैरियों वही उपर चड़न लगा आखरी पाड़ी होते उन्हों दलाल दी बहुत जोर दी कड़क आवाज सुनाई दे आद रख औरत दी अवाज आई तु मेनु मार सोट लेकिन मैं नहीं उठांगी खुदा दे ली मेरी हालती रहम कर दलाल ने पुछ का रहा उठ मेरी जान जिद ना कर गुजारा के में चलेगा औरत बोली गुजारा जाए जन्नम जाए मैं पुखी मर जांगी खुदा दे ल वाली बोल कोई सोन लेगा ले चल उठ ती चाड़ी रुपए मिल जानगी औरत दी अवास्ट बेंती सी देख मैं हाथ जोड़ दिया मैं किन्ने दिना तु जाग रही है रहम कर खुदा दे ली मेरे ते रहम कर बस एक दो कंड़े लेगी फिर सौन जाए नहीं ता देख मैं जो फर्श होते एक आउरत लेटी है कमरेच तिन बरतन हन बस एदे सिवाह और कुझ नहीं दलाल उस आउरत दे कोड़ बठाव दे पैर दबारिया से थोड़ी देर बाद उसने आउरत नों क्याला उठोन कसम खुदा दी एक दो कंड़े ची आ जाएंगी फिर सौन ले ओ आ आग दिखाई हुई चेच उंदर उठ दी ए ते ची की चंगा उड़ दिया वो इक पासे हट गया असल चो डार गया सी दबे पैरियों तेज हेठा उतर गया उन्हें सोचया कि पाज जाए एस शेर तो भी पाज जाए इस दुनिया तो भी पाज जाए पर किते फिर उन्हें सोचे हैं कि यह औरत कौन है क्यों यह सु ते इनना जुलम हो रही है ते दलाल कौन है इदा की लगदा है ते ओ कमरेच इनना वड़ा बलब जला के जो सौ कैंडल तो किसे तरह भी काटने ही सी क्यों रहन दे है ते उधी अखान चे इस तेज बलब दी रोशनी हाले यह तक वड़ी होई सी उन्हों कुछ दिखाई नहीं दे रहा सी और वो सोच रहा सी कि तेज रोशनी जो कौन हो सौन सकता है कि न वड़ा बलब कि यो छोटा नहीं लगा सकते यही पंदरा जा पच्ची केंडल पावर दा उसोची रहा सी के आहट होई उन्हें देख्या के दो परच्चा में उदे कूल खड़ी है इकने जो दलाल सी उन्हों क्या देख लो उन्हें क्या देख लिया है ठीक है ना ठीक है चारी रुपए होने के ठीक है दे देओ वो हुन सोचन समझन दे काबल नहीं रिया सी जेव चू हाथ पाया कुछ नोट कड के दलाल दे हवाले कीती देखला किन्य ने नोटां दी खड़ खड़ा सुनाई देती दलाल ने क्या पंजाया ने उने क्या पंजायी रख साबसला उधे मान चाही कि बहुत वड़ा पत्थर उठा के उधे मारे दलाल बोलिया तो लेजो इनू लेकन देखो तंग ना करना ते फिर एक दू कंटे बाद ही छड़ जाना बहतर उने वड़ी बिल्डिंग चो बार निकलना शुरू किता जिस थी पोशानी उते वो कई बार एक बहुत वड़ा बोड पड़ चुका सी बार तंगा खड़ा सी वग्गे बैठ गया औरत पिछे दलाल ने एक वड़ फेर सलाम कीता थी एक वड़ फेर उधे दिल चे ख पूटल चला गया दिमाग नू यथा संभव उस परेशानी चोंग जो नू पॉंच जो किसी कड के उने उस औरत वाल देख्या जो सिर्टो पैरां तक उजाड सी उदे पपोटे सुझे सन अखा चुकी या सान जी दा उपर तड़ भी सारे दा सारा चुके हो या सी निवे एक ऐसी इमारत है जो पल परच गर जाएगी उनों मुखातिब होया जरा गर्दंता उची करो उजोर नल चौंकी की कुछ नहीं मैं सिर्फ इना किया सी कुई गलता करो उदी आखा सुर्क बूटी हो रहे गया सान जिवे उना मिर्चां पाइगा गया हो उनों खामोश रही तो अड़ानाम कुछ भी नहीं उदे लेजेच ते जाव वरगी तेजी सी तुसी कित्थों दे रहन वाले हो जित्थों दे तू समय लगया है तुसी इना रुखा के बोल दे हो औरत हो न लगपाग जाग पई थे उस वा लाल बुटी अखा नल देखके कैन लगी तु अप अपने लेजेच दिल दा सारा दर्द पर के उनुके मैं तनु तांग नहीं करता मैंनु ते नल हम दर्दी है उचेड़ गई मैंनु नहीं चाहिए कोई हम दर्द फिर लग पग चीख पई तू अपना काम कारते मैंनु जान दे उन्हें करीब आके उदे सिर्थी हाथ फेरन चाहिए तो उस औरत ने जोर नाल एक पासे चटका देता मैं के निया मैंनु तांग ना कर मैं कई दिना तू जाग रही है जदो तू आई है जाग रही है वड़ी तो चोटी तक हम दर्द बन गया सौँ जाए थी औरत यहां सुर्ख हो गई है तेज लजेच बोली मैं थे स खड़ आते अपने रुपई लेला उस उस उगाल तंदी रही है उन्हें सोचिया कि एस औरत तो ऐसी हालत चे कुछ पुछना थे हम दर्दी जे तौना फजूल है इसलिए उने कहा चल मैं तनू छड़ाओं ते वनू बड़ी बिलिंग छड़ाया दूजे दिन उने कैसर प देख नहीं सक्या मेरे दिमाग जिता हर वक्त एक ख्याल होंदा सी कि मैं उत्तुई पथर चुके दलाल दा सिर्क्यों ना कुछ देता है दोस्त ने क्या वाकई सबाब दा काम होंदा उस ज्यादा देर तक होटल चापने दोस्ते नाल ना बैठ सक्या उधे दिल औ दिमाग ते पिछले दिन दी कटना दा बहुत बोज सी इसलिए चाप खतम होई तदो में चल पए उधे दोस्त चुके जे तांगियां दे अड़ेते आया थोड़ी देर तक होट ये नजरां उस दलाल नू लबदिया रहिया पर उन नजर ना आया ते छे वाज चुके सी वड़ी ब पास ले उते उस पासे चल पे आते उस च दाखल हो गया लोक अंदर आजा रहे सन और बड़े इतम नान आलोस जगात ते पहुंच गया काफी हने रासी पर जदोन पाडियां दे कोड़ पहुंच चे आता उनू रोशनी दिखाई देते उपर देख्या दब्बे पैरी उप दर्वाजे दे पट खुले सन उन्हें जराए दर हटके अंदर चाके सब तो पहला उनू बलब नजर आया जिदी रोशनी दियां अखांच बढ़ गई एक दम उपर हट गया ताकि थोड़ी देर हनेरे वल्मूं करके अपनी आखांच चका चौंद कड़ सके इस तो बाद फिर दर्वाजे बल बदियां पर एस अंदाज नाल के उधी आखांच बलब दी रोशनी दे के रेच ना उनू उन्हें अंदर चाके अप फर्षदा जो हिसा उनू नजर आया उस उते का ओरत चटाई ते लेटी सी उन्हें उनू गौर नल देखिया सौन रही सी मू उते द जिदा सिर टुकडे टुकडे सी कोडी को खून नल सनी एटपई सी एस सब उन्हें एकदम देखिया थे पाड़ियां वल लपकिया पैर फिसले आते हेठा पर उन्हें सटना दी कोई चिंता ना किती होशो हवास काईम रखान दी कोशिश कर दे हुए मुश्कल नल अपने का पहुंचिया थे सारी रात ड्रोने सुपने देखता रहां तनवार